हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सबका स्वागत है प्रियंका किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ kaleji और पथरी। तो उसके लिए यहाँ से छः प्याज है मीडियम साइज के, अदरक लहसुन, तीन टमाटर, और मैंने अदरक लहसुन को पीस लूँगी और छोटे छोटे बारीक काट लूँगी प्याज को। आप चाहे तो पीस सकते हैं। में डाल दी, जार में डाल के पीस दूँगी। आज मैं देसी स्टाइल में बनाऊँगी, जैसे गांव में लोग बनाते हैं तो एकदम स्वादिष्ट बनता है, एकदम चटपटा, एकदम मस्त। तो वीडियो पर बने रहिएगा आप लोग। प्याज को बारीक काट ली और लहसुन अदरक को पीस ली और यहाँ पे टमाटर भी काट ली। ज़्यादा कुछ करना नहीं है kaleji बनाने के लिए, बहुत आसान तरीके से फट से बन जाएगा आराम से। तो ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आप लोग को कैसा लगा। वीडियो देखिएगा तभी बताइएगा। तो मैंने पोटा और kaleji को अच्छे से साफ़ कर ली हूँ, मतलब पथरी kaleji को अच्छे से साफ़ कर ली हूँ। और जिसको kaleji स्माइल करता है विनेगर डाल के अच्छे से साफ़ कर लें। सरसों का तेल डाल दी, लाइट कम है इसलिए ऐसा दिख रहा है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी जीरा। जीरा चटक गया है, अब इसमें डालते हैं प्याज। तो kaleji और पोटा बहुत बनाना आसान है, झटपट से बन जाएगा। तो एक बार जरूर आप लोग ट्राई कीजिएगा। गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तभी हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। पे तीन से चार हरी मिर्च को बारीक काट ली, तो हरी मिर्च जरूर डालिएगा आप लोग। पे मैंने दो लाल मिर्च डाल दी हूँ तोड़ के, तो थोड़ा टेस्ट बढ़ जाएगा। अगर तीखा नहीं पसंद है तो आप हरी मिर्च ही डालिएगा। तो गोल्डन ब्राउन हो गया, इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट भून लेंगे। तो डाल दी, अब इसको भून लेंगे। ये पकने में थोड़ा टाइम लगता है तो इसको अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें डाल लेते हैं टमाटर, हरी मिर्च, ढक देंगे चला के। यहाँ यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गया है। अब इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर जाएगा, हल्दी थोड़ी सी हमने डाल दी इसमें देगी मिर्च। इसको हम अच्छे से चला लेते हैं के साथ अच्छे से चला लेंगे। स्वाद अनुसार नमक। देख सकते हैं दोस्तों अच्छे से मैं चला ली और एक दो मिनट भून लेते हैं। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। पानी डाल के ढक देंगे, ढक्कन लगा के, ताकि मेरा जो पोटा है अच्छे से पक जाए। तो इसमें टाइम लगता है, kaleji जो है वो पक जाता है। तो दोस्तों मसाला भुना गया है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ढक्कन लगा देते हैं। डाल दी हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो ढक देते हैं, दस से बारह मिनट धीमी आंच पे पका लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत इजी है, फट से बन जाएगा। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों दस से बारह मिनट पक गया है। अब इसमें डाल देते हैं kaleji, उसको भी पकाना है। मैं इसमें साबुत ही kaleji डाल दी हूँ, आप चाहे तो काट के डाल दीजिए। तो इसमें पानी नहीं डालना है, इसी से पकाना है। तो अच्छे से चला लूँगी, फिर ढक्कन लगा के दस से बारह मिनट पका लेंगे। तो ग्रेवी बनाना है तो थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। हो गया, पकना शुरू हो गया। अब ढक्कन लगा देते हैं। आप लोग से बताई कि नहीं बताई, ये जो पोटा है kaleji आधा किलो था, मतलब पाँच सौ ग्राम। तो यहाँ पे पक रहा है, फिर से ढक्कन लगा देते हैं, बीच बीच में चला लेंगे। ये आधी चम्मच गरम मसाला, कसूरी मेथी। तो ढक्कन हटा लेते हैं, डाल देंगे उसमें। बढ़िया ग्रेवी बना है, आप लोग देख सकते हैं। ग्रेवी नहीं, सूखा ही समझ लीजिए, एकदम आप लोग देख सकते हैं। चलिए इसमें डाल देते हैं, अच्छे से चला के पाँच मिनट और पका लेंगे। तो तैयार है बन के kaleji pota. और इसको बहुत लोग पथरी भी बोलते हैं गांव में। तो आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा कमेंट करके। देख सकते हैं दोस्तों बन गया है। अब मैं आप लोग को निकाल के दिखाती हूँ, बताइएगा कैसा बना है। चलिए चलते हैं, निकाल देती हूँ।
तो देख सकते हैं दोस्तों बन गया है और इसके साथ गर्मा गर्म रोटी है।